आज इस कार्कम के माद्दम से 15 करोड 37 लाख रुपे के रासी का अंतरान किया गया है इसमें 3 करोड 36 लाख रुपे गोबर खरीदी के और 12 करोड 1 लाख रुपे के गोठां समीती और स्वासायता समू को लाभांस के रासी सामिल लगातार इस भेट मुलाकात कार्कम में जहां भी गया हूँ गोधन नयाय योजना को लेकर हमारे पसुपालक भाईयों किसानों और स्वासायता समू और गोठां समीतियों से में अच्छा उस्सा नजर आ रहा है इस योजना से हमारे ग्रामिन भाईयों के आय बढ़ाने के सांसात रोजगार के आऊसर भी बढ़े हैं हमारी माताव वहनों को नई आर्थिक ताकत मिली है गोठान के माध्यम से केवल वर्मी कमपोस्ट या गोबर खरीदी के काम नहीं हो रहा है बलके वहां सब्जी बाड़ी भी लगा रहे हैं कुपकुट पालन भी हो रहा है बक्री पालन हो रहा है मचली पालन हो रहा है मस्रूम कोत पादन हो रहा है तो रोजगार के नए आउसर मिल रहे हैं और यह गौठान जो है रूरल इंडेस्ट्रिल के पार के रूप में यह विक्सित हो रहा है इससे निश्यत रूप से गाउं के लोगों को रोजगार और शत्तीजगर में लगातार उत्पादन का विकेंद्री करन हुआ है और इससे अर्थ बेवस्ता को बहुत बड़ी ताकत इससे मिलने वाली है जैविक खात के बारे में वह जैसा कि मैं रवी जवबे जी से मानी मंत्री जी से मैं पूछ रहा था और भारत सरकार किस प्रकार से डेपी यूरिया पोटास के आपूरती में जो मही महने में हमको मिल जाना च सो 믿भाली जो बाउस्कार से किसान चिंतिदीद भी है सरकार भी उन्मी किसान भाइयों कि इस चिंता से में सामिल है है व। भारत सरकार इसी प्रकार से बॉपर देपी और यूरिया के आप उर्थी में कमी करें तो हम लोगों को सबसे पहले बात जो अभी मंत्री जी ने बात बताया कि सुपार फासफेट के आप उर्थी में तेजी लाना चाहिए ताकि उसके जो रसानी तो कम से कमम फासपेट वप्लब्द हो जाए क्यों कि वेसे ने हुष्प फासपेट डालना पसंद्ध करते हैं सिसे यह दूसरा यह वर्मी कमकोश्थ में एगे मैं जाहिए उसका भी लावं मिलेगा movement कराना चाहिए और किसानों को प्रेरिद भी करना चाहिए वह सारे करेक्टर को जिस प्रकार से सी ओर कलेक्टर के बारे में आपने बात करी तो उसमें ज्यादा जोड़ देने की आश्कुता है यह दिए भारा सरकार उपलब ही ने करा पाये तो फिर हमारे पास और कोई रास्ता नहीं तो इनी सब्दों के साथ